अब इचले एक देड़ साल से देख रहा हूँ एक बात कि आपने रट लगा रखे कि 2017 वाला मित 18-19 वाला मित अलग हुआ करता था अब वाला मित बड़ा मैच्छोर हो गया है समझदारी वाले कॉंटेंट बनाता है हमें पहले वाली चीज चाहिए मैं आपकी फिलिंग समझ स देखए इतनी सारी चीजे देखी कि मैं आगे बढ़ रहा हूँ मैं पीछे जाना ही नहीं चाहता वह जो मैंने कर दिया बालक आज करते फिर रहे हैं अब मैं भी होई करता उनके साथ तो बात नहीं रह जाएगी अब मुझे वो करना है कि जो मैं आज गरूं तो तीन से जाल बात जब वो चीज हो रही हो तो आपको यह तो अमित कर चुका है पहले अब मुझे नहीं पता कि आदमी अगर अपने आपको थोड़ा समझदारी वाले हर टाइम 24-7 वो फन ना करना चाहता हो थोड जाए ती घर चाही है इसलिए मुझे नाम करना था वो सब मैं पूरे कर चुका हूँ सब चीजने kdo पूरी हो रहे है की कमी नहीं है कोई दिक्कत ही नहीं है अब मुझे अपनी ग्रोथ अब तक मैंने सिर्फ लोगों के बारे में सोचा, सिर्फ और सिर्फ, सफर में जितने लोग मेरे साथ रहे, जितने लोग मुझसे अलग रहे, मैं सब की कदर करता हूँ, मेरे मन में कुछ नहीं है, कभी कुछ भी मेरे खिलाब बोला जाए, कुछ भी मैं कभी कुछ बोलता ही इंटरनेट पर कितनी चीजे देखते हैं कोई नहीं काम से जवाब देंगे ये सब चीजे चलती रहे और जो इंटरनेट पर बोलते हैं मैं कईता हूँ अगे पीछे चला जाओं गाँ तो पता है आप ही लोग होंगे जो मिरको बोले होगे कि अरे भाई ये सब तो कर चुक है अब इसको repeat पर क्यों कर रहे हो तो ये ना दोनों चीजें इसको संतुलित करना बड़ा जरूरी है ये मैं समझ सकता हूँ आप भी समझोगे लेकिन थोड़ा समय लगेगा क्योंकि जो चीज मैं सोच रहा हूँ वो दूसरे को समझाने में म आप नीचे जा रहे हैं कभी डगमा गाए ना वो हर कदम आपके साथ कड़ा है जो पलपल बजल जाए हैं पल्ती मार दें वो फैन नहीं होते हैं सिर्फ चका चोंद नाम देखकर आपकी तरफ आकर सित होते हैं लेकिन जो आपकी वीजन अच्छी सोच आपकी सफलता में ज जो ग्रेजविशन करके आया है वो वीडियो में शुरू में आकर हाथवात हिलाता था फटा फटा फट यह चीज़े करता था उसको दीरे दीरे लगा इतने हाथवात ऐसे करने की जरूरत ने आराम से एक्ट करेंगे जो एक वीडियो में फुल राइमिंग के अलावा बात शुठ यह ताट ने करता था उसको लगा इतने जनी राइमिंण करने की जे अमित आराम आराम से जो सिर्फ वाट्सेप पर लिखता था उसको लगा यार वौट्सेप पर नहीं प्रपर तरीके से लिखेंगे एक कहानी बनाइंगे मुझे लगा कि तू पैसे कमा रहा है तू चीजे कमा रहा है तेरे को अपने अंडर में लोग रखके ऐसा काम करना होगा कि तुझे अब रोजगार भी देने होंगे तुझे एक बड़ी टीम बनानी होगी कि तु लोगों को रोजगार भी दे, अगर तु कमा रहा है तु सारा अपने पास नहीं रखेगा, तु बाटेगा, तो तु आगे बढ़ेगा, क्योंकि मुझे कहीं जोड कर नहीं रखना, मुझे अपने जरिये लोगों को रोजगार देना है, अपने जरिये लोगों को सफल बनाना है, अपने जरिये लोगों को कामियाब करना है, मेरा बहुत बड़ा वीजन है, बहुत बड़ी सोच है, मैं छोटी मोटी चीजों से दूर रहना चाहता हूँ, बस आप सब जब यह बाते करते हो तो मुझे दिल दुखता है, मुझे लगता है यार यह क्यों कर रहे हैं इसा